ये पिक्चर है doppler ultrasound की। doppler ultrasound pregnancy में हम क्यों यूज़ करते हैं? प्रिडिक्ट करने के लिए कि फ्यूचर में कौन कौन से रिस्क केसेस हो सकते हैं, जैसे intrauterine growth restriction, preeclampsia, abruptio placenta, ovarian tumour, rhesus disease, cardiac malformation, neural tube defect, abdominal mass और लिवर वैस्कुलेचर में भी ब्लड फ्लो हम इससे चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये doppler ultrasound हम ब्लड फ्लो के चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। Liver vasculature in blood flow in liver vascular in case of vasculature in case of portal hypertension. और ये कार्डियोवैस्कुलर स्टडीज में भी यूज होते हैं। doppler ultrasound किस फिनोमेना पे वर्क करते हैं? doppler ultrasound वर्क करता है फ्रीक्वेंसी शिफ्ट फिनोमेना पे। फ्रीक्वेंसी शिफ्ट फिनोमेना क्या होता है? Doppler frequency shift phenomena, इसमें यह होता है कि हमारा एक ट्रांसड्यूसर होता है डॉपलर का, वो एक फ्रीक्वेंसी सेंड करते हैं। कोई भी मूविंग पार्टिकल हो, अगर वो फ्रीक्वेंसी उसे जाकर टकराती है तो वो एक डिफरेंट फ्रीक्वेंसी से रिफ्लेक्ट होती है और ट्रांसड्यूसर उस रिफ्ले-, उस फ्रीक्वेंसी को भी कैच करता है। अब यहाँ पे हम उस मूविंग पार्टिकल में आरबीसी की बात करें, ये आरबीसी है, अगर वो आरबीसी इस ट्रांसड्यूसर की तरफ जा रहा है ना, तो रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है भेजी गई फ्रीक्वेंसी से। अगर आरबीसी इस ट्रांसड्यूसर से दूर जा रहा हो तो फिर रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी कम होती है भेजी गई फ्रीक्वेंसी से। इस फिनोमेना की वजह से हम इसे ब्लड फ्लो की स्टडीज में यूज करते हैं। और pregnancy में हम कौन-कौन से ब्लड वेसल्स को चेक करते हैं फीटल वेलबींग के लिए? यूट्राइन, अम्बिलिकल और मिडल सेरिब्रल और फीटल रीनल आर्टरीज भी होती हैं। फीटल रीनल वेसल्स भी यूज होते हैं कह सकते हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं आर्टरीज हो, हमने ब्लड फ्लो चेक करना है। Uterine, umbilical, middle cerebral arteries, fetal fetal renal vessels, fetal renal arteries. अब है इंडिकेशंस जो हमने बात कर ली है कि वो इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन हो, फ्यूचर के केस को पहले प्रिडिक्ट करने में यूज होता है। Intrauterine growth restriction, abruptio placenta, ovarian tumour, rhesus disease, cardiac malformation, neural tube defect, abdominal mass, cardiovascular studies और blood flow in the liver vasculature in portal hypertension. In simple words, जहां पे भी ब्लड फ्लो कर रहे हैं ना, उसकी स्टडी, उसके ब्लड फ्लो की स्टडी को, ब्लड फ्लो को स्टडी करने के लिए हम doppler ultrasound यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे चूंकि ये pregnancy से रिलेटेड है तो ऑफकोर्स हम फीटल वेलबींग के लिए जिन जिन वेसल्स को ज़रूरी है स्टडी करना उनको स्टडी कर सकते हैं आराम से। क्या है उनमें ब्लड फ्लो, फ्लो सीधा है, रिवर्स है, किधर है। अब ये है कि ये कुछ डॉपलर है, कुछ आर्टरीज के हमने doppler ultrasound किए तो उनसे हम क्या रिजल्ट निकाल सकते हैं। यूट्राइन आर्टरी का डॉपलर, यूट्राइन आर्टरी में ये सीन है कि अगर जब जब गेस्टेशन एडवांस कर रही होती है, pregnancy का टाइम इंक्रीज हो रहा होता है, तो वॉल्यूम फ्लो यूट्राइन आर्टरीज में इंक्रीज करता है। अगर अर्ली डायस्टोल में एक नोच बन जाए doppler ultrasound की वेव फॉर्म में, अर्ली डायस्टोल में यूट्राइन आर्टरी डॉपलर की अर्ली डायस्टोल में अगर एक नॉच बन जाए वेव फॉर्म में, तो इसका मतलब है कि यूट्रोप्लेसेंटल रेजिस्टेंस हो रही है। ये नोच एक रेजिस्टेंस का निशानी है कि यूट्रस, यूट्राइन वेसल्स और प्लेसेंटल वेसल्स के दरमियान रेजिस्टेंस हो रही है ब्लड फ्लो की, वो उससे उसके दरमियान जाने में मसला हो रहा है। ये रेजिस्टेंस कब होती है? जब ट्रोफोब्लास्ट स्पायरल आर्टरीज को सही से इन्वे इन्वेजन नहीं कर पाए उसकी। जब इनकम्प्लीट इन्वेजन होती है ना ट्रोफोब्लास्टिक स्पायरल आर्टरीज की जो यूट्रस की होती हैं, जब ट्रोफोब्लास्टिक सेल्स सही से इन्वेजन नहीं कर पाते स्पायरल आर्टरीज की, तो रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाती है इस वजह से, यूट्रोप्लेसेंटल रेजिस्टेंस। यूट्रोप्लेसेंटल रेजिस्टेंस ज़्यादा होगी तो अर्ली डायस्टोल में जो वेव फॉर्म बनती है उसमें एक नॉच बन सकता है। ये नॉच बताता है कि रेजिस्टेंस है। इस तरह हम अगर 20 टू 24 वीक्स में अल्ट्रासाउंड करें और हमें ये नॉच मिल जाए तो हम कह सकते हैं कि फ्यूचर में ये केस प्री एक्लेम्पसिया का हो सकता है, इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन का हो सकता है और एब्रूशो प्लेसेंटा का, प्लेसेंटल अब्रप्शन का हो सकता है 60 टू 70% केसेस में। अगला है अम्बिलिकल आर्टरी डॉपलर। ऑब्स्टेट्रिक्स में ऑथर कह रही हैं कि रेजिस्टेंस देखी जाती है इसमें, which is reflected in the diastolic component. जो हमें डायस्टोलिक कंपोनेंट में इस केस अम्बिलिकल आर्टरी डॉपलर में एक रेजिस्टेंस मिलती है। जब ये इंडिसेस हाई होती है इसका मतलब कि रेजिस्टेंस बहुत हाई है फ्लो की। अब कुछ चीज़ें जो कि हम खास रिजल्ट निकालते हैं, जैसे नंबर वन, अगर एंड डायस्टोलिक फ्लो एब्सेंट हो तो इसका मतलब है कि ये एक फीटल हाइपोक्सिया का साइन है और पाँच हफ्तों के अंदर फीटल डिमाइस हो जाएगा पाँच हफ्तों बाद। यानी हम पाँच हफ्तों पहले का बता सकते हैं कि पाँच हफ्तों बाद ये प्रिडिक्शन है कि फीटल डिमाइस हो जाएगा। यह अगर एब्सेंट एंड डायस्टोलिक फ्लो, अगर हो डायस्टोलिक फ्लो रिवर्स तो ये ज़्यादा सी, ज़्यादा सीरियस आया ना फीटल हाइपोक्सिया का ही, और इसका मतलब है कि एक से दो दिन में फीटल डिमाइस हो जाएगा। अगला है मिडल सेरेब्रल आर्टरी, उसके डॉपलर से हम क्या एवेल्युएट कर सकते हैं? Fetal anaemia, intrauterine growth restriction. आखिरी है फीटल रीनल आर्टरीज। अगर हमें हो सस्पेक्ट कि किसी किडनी में अनोमली है तो हम किडनी वेसल्स को चेक करने के लिए फीटल रीनल आर्टरीज का अल्ट्रासाउंड करेंगे डॉपलर।
सो दिस इज ऑल. इस हमने यूट्राइन आर्टरी डॉपलर करते हैं pregnancy में, अम्बिलिकल आर्टरी डॉपलर करते हैं, मिडल सेरेब्रल आर्टरी डॉपलर करते हैं और फीटल रीनल आर्टरीज का भी करते हैं डॉपलर। यूट्राइन आर्टरी वगैरह से हम पता कर सकते हैं कि प्रीक्लेम्पसिया, इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन और प्लेसेंटल अब्रप्शन का पहले से नोच की वजह से। अम्बिलिकल आर्टरी डॉपलर में सबसे ज़रूरी ये है कि अगर एंड डायस्टोलिक फ्लो एब्सेंट हो तो इसका मतलब है ये फीटल हाइपोक्सिया का ही बताएगा बस अम्बिलिकल आर्टरी वाला। एंड डायस्टोलिक फ्लो एब्सेंट हो या reverse diastolic flow, reverse diastolic flow, तो ये कुछ ना कुछ बता रहा है। मिडल सेरेब्रल आर्टरी का डॉपलर हमें कौन से मसले बता सकते हैं? अनीमिया और इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन फीटस की, मतलब फीटल अनीमिया की बात कर रही हूँ, और intrauterine growth restriction. Renal arteries का डॉपलर हम तब करते हैं अगर, अगर फीटल रीनल एनॉमलीज हम सस्पेक्ट कर रहे हैं।